आप दो कि अपने नाश्ट कर दोस्तों कैसे आप लोग भगवान से मनाते हैं आप लोग अच्छे होंगे और स्वास्थ होंगे तो दोस्तों आज फिर से नए वीडियो में आप लोगों का स्वागत है क्रिश्णा रिंग की ब्लॉग में आपका स्वागत है दोस्तों तो अभी सुबह का बज रहा है लगभग 10 दोस्तों तो अभी हम समान बनाने जा रहे हैं पापा वहां पे लगभग 2 घंटा से समान बन रहा है तो दोस्तों अभी यहां पे समान निम्की थोड़ा सा भी बन चुका है और निम्की यहां पे बनाना है सोनों थोड़ा सा हमको हेल्प कर देता है है और यहां पर थोड़ा वनाना बागि दोस्तों देख रहा है छोटा छोटा निकी जोन बिल रहा है इसको फिर बढ़ा-बढ़ा वमको जै prophecy पर देखते हैं तो निम्की स्पाइबREW मुर्णा काम अभी नहीं करते हैं जो भी। तो निमकी अभी बेल करके और यहां पहले रखते हैं इस तरह करके और इस तरह से निमकी पहले रखते हैं यहां बेल के तो दोस्तां बेलने के बाद इसको अम लोग इस तरह काटते हैं हम और सॉनू कि दोना मेल करके काटते हैं अकेले तो समान बनता नहीं आज संडे भी थोड़ा सा मदद कर दे रहा है असे ले छुट अच समय कोरई भी वहां पर पेकिंग कर रहे हैं रित थे कि का अब देख सकता है आज इसलिए अंचाट करके और उसके बाद काटा ही में डालतेश्ट इसलिए कह ऊंनिन की आम यद्लोग इसी त brat शांता हैं दोस्त-ускंद देख सकते हैं और निमकी हम लोगों का यहां पर बहुत पसंद किया जाता है कि जो भी माल बनाते हैं हम लोग फ्रेश बनाते हैं और आप देख सकते हैं भाईया भी निमकी निकाल रहे हैं और जो बचा हुआ है वो स्वनू काट रहा है हुए अच थोड़ा सा बुदिया भी बनाया है दोस्तों देख सकते है और जोड़ा सा एक वेज़ती के घर में कुछ हैं नाया संड़े आना जल्दी नाया करो शुटी नहाने के बाद तुम नहा लेना दोस्तों उस दिन जो हम लोग धनिया और मुल्ली लगाए थे आप लोग देख सकते हैं छोटा-छोटा मुल्ली निकल चुका है आप देख सकते हैं और तीन से चार दिन में मुल्ली तो निकल जाता है लेकिन धनिया अभी लगभग इसको जो दाना है दोस्तों निकलने में ल लग रहा है और मुल्ली तीन से चार दिन में निकल जाता है दोस्तों चारों तरफ मुल्ली निकल चुका है अब देख सकते हैं लेकिन धनिया को लगभग 12-13 दिन लगता है निकलने में दोस्तों सौनु और हम में आज बहुत जबरजस्त कंपेटिशन चला दोस्तों निमकी काटने में तो आसा आज का वीडियो आप लोगों को बहुत ही प्रसंद आया होगा और बहुत ही इंटरस्टिंग था दोस्तों आज का वीडियो तो लाइक शेर और कमेंट करना बिलकुल नहीं भूलें साथ मैं आप अगर नए बेखती हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजिए दोस्तों और कल फिर मिलता है एक नए ब्लॉग में तब तक के लिए बाई बाई